नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद में एक बेल आइकन दिखाई देगा, उसको भी क्लिक कर दें ताकि जब भी किसी भर्ती का कोई अपडेट होगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और जो मित्र पहले से सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। खबर की शुरुआत करते हैं पहली सूचना से। लिखा है, अब रोजगार कार्यालय में पंजीकरण अनिवार्य। शासन ने सभी भर्ती संस्थाओं को जारी किया आदेश, फॉर्म में करना होगा बदलाव। नौकरी के लिए सेवा योजन कार्यालय में पंजीकरण अनिवार्य कर दिया गया है। बिना पंजीकरण फॉर्म ही नहीं भर पाएंगे। शासन की ओर से इस आशय का आदेश जारी कर दिया गया है और यह आदेश सरकारी, गैर सरकारी हर तरह की भर्तियों पर लागू होगा। इसके लिए भर्ती संस्थाओं को फॉर्म के प्रारूप में बदलाव करने के लिए कहा है। तो जो आवेदन के अब फॉर्म आएंगे तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में उसमें पंजीकरण संख्या मांगी जाए। बेरोजगारों के लिए सेवा योजना पोर्टल पर पंजीकरण की व्यवस्था है, लेकिन अभी इसका दायरा बहुत सीमित है। रोजगार दफ्तर में आयोजित रोजगार मेला में ही इन्हें अवसर मिलता है। सरकारी विभागों की भर्ती परीक्षाओं की तैयारी करने वाले लाखों युवाओं ने भी पंजीकरण नहीं कराया है। इसका अनुमान इससे ही लगाया जा सकता है कि प्रयागराज में 31 अगस्त तक एक लाख साठ हजार छः सौ छिहत्तर युवाओं को पोर्टल पर पंजीकरण था। उप निदेशक सेवा योजना आर एस भारती का कहना है कि आदेश की कॉपी यहाँ पहुँच गई है। अब आदेश की कॉपी पहुँच गई है और आप लोग भी अगर अभी तक आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन ना करवाए हो तो रजिस्ट्रेशन करवा लें। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। लिखा हुआ है, पीसीएस मेंस के बाद में आएगा आरओ एआरओ का रिजल्ट। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग दो माह के भीतर दो बड़ी परीक्षाओं के परिणाम घोषित करने की तैयारी में है। आयोग पहले PCS 2017 की मुख्य परीक्षा और इसके बाद समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की मुख्य परीक्षा का परिणाम जारी कर सकता है। PCS 2017 की मुख्य परीक्षा पिछले साल जून दो, तो कुल मिलाकर के PCS 2017 की मुख्य परीक्षा का परिणाम है, ये आयोग की प्राथमिकता में है। इसमें लिखा है, लिखा कि ऐसे में इस परीक्षा का परिणाम आयोग की प्राथमिकता में है और आयोग सितंबर में मुख्य परीक्षा का रिजल्ट जारी करने की तैयारी में है। तो PCS 2017 का परिणाम अब आपका जल्द आ सकता है। समाचार पत्रों में भी अलग-अलग सूचनाएं होती हैं, अलग-अलग विरोधाभास रहता है। अभी कल ही इसी समाचार पत्र में ये सूचना आई थी कि PCS 2017 मुख्य परीक्षा का परिणाम PCS 2018 की मुख्य परीक्षा के बाद में आएगा, लेकिन अब ऐसा नहीं है। इसमें लिखा हुआ कि सितंबर माह में ही आ सकता है PCS 2017 का परिणाम। नीचे लिखा है अक्टूबर में PCS 2018 की मुख्य परीक्षा भी प्रस्तावित है।
सो आयोग इस परीक्षा से पहले ही 2017 की मुख्य परीक्षा का परिणाम जारी कर देना चाहता है, ताकि परीक्षाओं का क्रम न बिगड़े और आगामी परीक्षाओं के सत्र को नियमित किया जा, जा सके। यानी कि जिस क्रम से भर्तियाँ हो रही उसी क्रम से भर्तियाँ हों। नीचे लिखा है कि सूत्रों के मुताबिक आयोग की लिस्ट में दूसरे नंबर पर आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सत्रह की मुख्य परीक्षा है। आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सत्रह की प्रारंभिक परीक्षा पिछले साल 8 अप्रैल को आयोजित की गई थी। तो पहले आपका आएगा PCS 2017 मुख्य परीक्षा का परिणाम और उसके बाद में आएगा R O A R O दो हज़ार सत्रह का परिणाम। तो इसके बाद में एक और सूचना है, यूपी ट्रिपल एस सी की है। इसमें लिखा हुआ है कि पुराना भर्ती विज्ञापन रद्द होने पर आवेदकों ने घेरा विधान भवन। वर्ष 2016 में जेल वार्डन वार्डन और फायरमैन के तीन हज़ार आठ सौ छियासी पदों के लिए निकाला गया विज्ञापन रद्द होने से नाराज आवेदकों ने शुक्रवार को विधान भवन का घेराव किया। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को हटाकर जीपीओ के पास गांधी प्रतिमा के समक्ष भेजा। विद्यार्थियों का आरोप है कि नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया गया है, नए नोटिफिकेशन में बदलाव किया गया है और ये जो नया विज्ञापन है उसमें फिजिकल के नंबर हटा दिए गए हैं। तो विद्यार्थियों को ये उम्मीद थी कि फिजिकल के नंबर जोड़े जाएंगे, चूँकि पुराने नोटिफिकेशन में ये बताया गया था कि फिजिकल के नंबर ऐड होंगे, लेकिन बाद में ऐसा नहीं किया गया। इसी को लेकर के विद्यार्थी आक्रोशित थे और विद्यार्थियों ने कल विधान भवन का घेराव किया। इसके बाद में एक और सूचना है, आपके काम की है और समाचार पत्र ये आज है। इसमें लिखा हुआ है, कभी भी हो सकती है घोषणा यूपी के तीन हिस्से और दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा। काफ़ी दिन से ये बात हो रही है कि उत्तर प्रदेश एक बहुत बड़ा राज्य है और इसको तीन भागों में बांट दिया जाए जिससे संतुलित विकास हो सके। उसी के बारे में इसमें लिखा है लिखा है कि नरेंद्र मोदी की सरकार अपने दूसरे कार्यकाल में कुछ ऐसे बड़े फैसले लेने की तैयारी कर ही कर रही है जिससे यूपी और दिल्ली सहित कई राज्यों की समस्याओं पर एक साथ काबू पाया जा सकेगा, जिसमें एक बार फिर अटल बिहारी वाजपेयी की तरह राज्य पुनर्गठन की कवायद की जा सकती है, जिसमें यूपी के तीन हिस्से कर दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा देने की कवायद शुरू हो गई है। दिल्ली का लुटियंस जोन केंद्र सरकार अपने पास रखने की घोषणा कर सकती है। बाकी जहां छोटे राज्यों की मांग उठ रही है उसको दबाने के लिए सरकार पहले ही अपने तरीके से छोटे-छोटे प्रांतों में बांटकर जन समस्याओं पर काबू पाना चाहती है। फिलहाल इसमें लिखा हुआ है कि तीन जो उत्तर प्रदेश के जो तीन मुख्य राज्य हैं वो होंगे बुंदेलखंड एक, जिसकी राजधानी प्रयागराज हो सकती है, और उसमें प्रयागराज, कौशाम्बी, प्रतापगढ़, चित्रकूट और हमीरपुर, महोबा, झांसी के पूरे ज़िले, तो ये और मिर्ज़ापुर, संत रविदास नगर, इतने बुंदेलखंड राज्य में हो हो सकते हैं। और गोरखपुर पूर्वांचल की राजधानी हो सकती है, और लिखा गोरखपुर मंडल के समस्त ज़िले, आजमगढ़ मंडल के ज़िले, मऊ बस्ती बस्ती मंडल भी है, और संत कबीर नगर, सिद्धार्थनगर, देवीपाटन, ये जो ज़िले हैं, अयोध्या, ये गोरखपुर में हो सकते हैं और लखनऊ के आसपास के ज़िले एक अलग राज्य बनेगा तो वो लखनऊ में जाएंगे। और पश्चिम के जो ज़िले हैं उसको दिल्ली को दे दिया जाएगा और कुछ ज़िले हरियाणा को दे दिए जाएंगे, कुछ ज़िले मुरादाबाद इत्यादि उत्तराखंड को दे दिए जाएंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है कि मुरादाबाद मंडल हो सकता है उत्तराखंड में शामिल, अगली कवायद में दो नए राज्य गठित होंगे। तो ये चर्चा है अखबार में। अब देखते हैं कि आखिरकार ये कब तक होता है सही, क्योंकि आप लोग प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, इसलिए आपको जागरूक रहना चाहिए। इसके बाद में अगली सूचना है प्रवक्ता परीक्षा 2017 की। लिखा हुआ है कि प्रवक्ता परीक्षा 2017 3 नवंबर को प्रयागराज में, लखनऊ में होगी 26 विषयों की परीक्षा और इसका पाठ्यक्रम जारी कर दिया गया है। नीचे लिखा हुआ है कि परीक्षा 3 नवंबर को प्रयागराज एवं लखनऊ के विभिन्न केंद्रों में एक सत्र में सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे की अवधि में आयोजित की जाएगी। आयोग ने 26 विषयों का पाठ्यक्रम जारी किया है। गणित को छोड़कर बाकी सभी विषयों का पाठ्यक्रम एक समान होगा। आयोग के उप सचिव पुष्कर श्रीवास्तव के अनुसार 28 विषयों में प्रवक्ता पद पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया था। तो इसे आप लोग उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर देख सकते हैं। और बात उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की हो रही है तो एक सूचना मैं आप लोगों को और दे दूं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से जो COMPUTER OPERATOR की भर्ती आई थी उसके ADMIT CARD अपलोड कर दिए गए हैं, उसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अ, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है click here to download admit card for computer operator grade B examination under advertisement number A one E one दो हज़ार उन्नीस। एक सूचना और दे दूं आप लोगों को कि ट्रिपल सी के भी ADMIT CARD अपलोड कर दिए गए हैं। सितंबर माह का जो ट्रिपल सी का एग्जाम होना है 13 सितंबर से लेकर के 19 सितंबर के बीच में इसका ADMIT CARD कल ही लिखा 6 सितंबर को पोर्टल पर दे दिया गया है, इसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। कल डाउनलोड नहीं हो पा रहा था, आज ये डाउनलोड हो रहे हैं। इसके बाद में एल आई सी ए डी ओ की मुख्य परीक्षा जो होनी थी वो पोस्टपोन कर दी गई है, इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। और आगे अब यह परीक्षा कब होगी इसके बारे में लिखा हुआ है कि आगे सूचना दी जाएगी। लिखा next schedule will be informed to the candidates in due course, तो ये आगे मालूम चल। तो दोस्तों ये हो गई आज की प्रमुख सूचनाएं और इसी तरीके की सूचनाएं प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगती हैं तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन मित्रों ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।